दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी कि लहसुन को छीलने के बहुत ही आसानी से लहसुन को छीलने के कुछ टिप्स, क्योंकि लहसुन छीलना हमारे लिए एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम होती है और इसके छीलने के लिए मैं कुछ ऐसे टिप्स आपके साथ शेयर करूंगी जिससे आप थोड़े से लेकर ज़्यादा दो किलो, तीन किलो, पाँच किलो जितना भी आप लहसुन छीलना चाहें बहुत ही कम समय में उसे छील लेंगे बहुत ही आसानी से। आज के बाद आपकी भी वो लहसुन छीलने की जो सिर दर्दी है, जो प्रॉब्लम है, वो आज के बाद आपकी भी सॉल्व हो जाएगी। मैं आपके साथ लहसुन छीलने के तीन टिप्स शेयर करूंगी, उनमें से आपको जो भी इजी लगे, जो भी पसंद आए, आप उस टिप को यूज़ करके अपना लहसुन छील सकते हैं। तीनों टिप्स में कोई भी आप टिप यूज़ करते हैं तो आप उसके साथ जितना भी लहसुन छीलना चाहें बहुत ही आसानी से बहुत कम समय में छील सकते हैं। ये मेरे पास बड़ी कली का लहसुन है, अगर आपके पास छोटी कली का लहसुन भी हो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, आप उसे भी बहुत ही ईजिली छील सकते हैं। लहसुन खरीदते समय हमें दो बातों का ख्याल रखना है कि जो हमारा लहसुन है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट ना हो, उसके जो छिलके हैं वो पके होने चाहिए और ऊपर उसके ग्रीन जो पत्तियां सी आ जाती वो ना आई हो। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हम लहसुन की कलियों को अलग कैसे करें। आप जहां पर देख सकते हैं मैं लहसुन को लेकर हाथ से नॉर्मली दबाऊंगी, थोड़ा सा दबाने से ही उसकी सारी कलियां एक बार में ही खुल जाएंगी। ऐसा करने से बड़ी आसानी से कलियां खुल जाती है, लेकिन अगर हम बेलन यूज़ करते हैं तो उससे हमारी कलियों में दरार आ जाती है जो ज़्यादा देर फिर टिक नहीं पाता। इसीलिए आप हाथ के साथ ही उसे बस एक बार ऊपर से दबाएंगे तो वो सारी कलियां खुल जाएंगी। अगर आपको हाथ से दबाकर लहसुन की कलियों को अलग करने में मुश्किल आए तो आप ऐसे नाइफ़ लेकर उसे कलियों के बीच निकालकर एक बार घुमा दें तो उससे भी बहुत आसानी से सारी कलियां अलग हो जाती है। आपको जस्ट एक बार नाइफ़ को कलियों के बीच निकालकर उसे घुमा देना है। आप सभी को रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आपको आज की वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर कीजिए दूसरों के साथ। नेक्स्ट जब हम लहसुन की कलियों को अलग कर लेते हैं तो एक बार हमें उन्हें अपने हाथों से अच्छे तरीके से मसल लें, उससे जो उसके ऊपरी छिलके होते हैं वो आसानी से अपने आप ही उतर जाते हैं, हमारा काफ़ी काम वहाँ पर ही कम हो जाता है। एक बार करने से ही आप देखेंगे कि लहसुन से कितने सारे छिलके उतर चुके हैं। तो लहसुन को छीलने के लिए टिप नंबर वन, सबसे पहले कोई भी आप बाउल लें, उसके बीच गर्म पानी डालें। गर्म पानी जस्ट गुनगुना पानी हमें चाहिए, इतना गर्म होना चाहिए कि जिसके बीच हम हाथ भिगो सकें। इससे ज़्यादा गर्म पानी हमें नहीं चाहिए, क्योंकि अगर हम ज़्यादा गर्म पानी लेंगे तो वो हमारे लहसुन उसके बीच पकना शुरू हो जाएगा। मैंने हाथ डालकर आपको दिखा दिया कि जस्ट हमें गुनगुना पानी चाहिए। इस पानी के बीच मैं थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाल रही हूँ, यानी कि खाने वाला सोडा। पानी के बीच मैंने बेकिंग सोडा डालकर उसे मिक्स कर दिया और ऊपर से मैं लहसुन डाल रही हूँ। इसके बीच आप, आप जितना भी लहसुन इसके बीच डालना चाहें, जितना भी छीलना चाहें वो आप इसके बीच डालकर इसे जस्ट एक दो मिनट के लिए साइड पर कर दें। एक दो मिनट होने के बाद आप देख सकते हैं मेरे हाथों से आपको पता चल रहा होगा कि लहसुन पहले से कितना सॉफ्ट हो चुका है।
अब मुझे लहसुन को हाथों में लेकर इस तरीके से मसलना है। बस हल्का ही मसलने से आप देखेंगे आपके लहसुन के छिलके उतरने शुरू हो जाएंगे बहुत ही आसानी से। हमने जो गुनगुना पानी यूज़ किया था वो छिलकों को सॉफ्ट करता है और जो बेकिंग सोडा इसके बीच डाला है वो छिलकों को फुलाने का काम करता है। अगर आप चाहें तो बेकिंग सोडा स्किप भी किया जा सकता है, लेकिन वो छिलकों को फुलाने का काम करता है, उससे थोड़ा और आसान हो जाता है छिलकों का उतरना। अगर आप बेस्ट रिजल्ट चाहते हैं तो आप बेकिंग सोडा डालें, अगर आप चाहें तो उसे स्किप भी किया जा सकता है। आप जहाँ पर देख सकते हैं मेरे थोड़े से ही मसलने से सारा लहसुन छिल चुका है। अब मैं कलियों को निकालूंगी। आप इसी तरीके से जितना भी चाहें लहसुन छील सकते हैं, बहुत ही आसानी से छिल जाता है। टिप नंबर टू, हमें लहसुन को लेकर इसका जो ऊपर वाला हार्ड वाला भाग होता है उसको काटना होगा। ये काटना थोड़ा मुश्किल होता है, इसे आसानी से ये कट नहीं पाता। उसके लिए आप जितना भी आपको लहसुन छीलना हो उसे 10 मिनट के लिए पहले फ्रिज में रख दें। 10 मिनट बाद निकाल कर आप फिर उसका जो हार्ड वाला भाग है उसे काटना शुरू करें। एक बार आप ऊपर से सारा उसे निकाल देंगे तो आप देखेंगे कितनी आसानी से लहसुन खुल जाता है। आपने देखा मैंने ऊपर से हार्ड पार्ट को काट दिया तो आप देख सकते हैं लहसुन अपने आप खुल रहा है, सारे छिलके जो है वो अपने आप उतर रहे हैं, बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं। जस्ट आपको एक बार जो उसका हार्ड वाला पार्ट है, ऊपर जो हिस्सा होता है उसे आपको काटना है। वो मुश्किल ज़रूर थोड़ा होता है, लेकिन थोड़ा सा करने से उसके बाद आप जितना भी लहसुन छीलना चाहें बहुत ही आसानी से छिल जाता है। आप देख सकते हैं सामने, जस्ट एक बार मैं पकड़ रही हूँ तो आप देखिए जहाँ पर ऊपर से लहसुन के सारे छिलके अपने आप खुल चुके हैं। देखिए बहुत ही आसानी से निकलते जा रहे हैं। जस्ट मैं उसे एक बार पकड़ रही हूँ तो वो आसानी से सारी जो कलियां हैं वो उनके छिलके उतर रहे हैं। दोस्तों ये टिप बहुत ही यूज़फुल है, बहुत ही कमाल का टिप है। मैं ज़्यादातर इसी टिप को यूज़ करती हूँ लहसुन छीलने के लिए, जब भी मुझे ज़्यादा मात्रा में लहसुन छीलना होता है, और मुझे सबसे आसान भी यही टिप लगता है। आपको मेरे बताए गए आज के सभी टिप्स में से कौन सा टिप ज़्यादा अच्छा लगा, कौन सा ज़्यादा पसंद आया, प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों ये वाला टिप मैंने कुछ दिन पहले शूट कर लिया था जब मैंने पहले लहसुन छीला था, और बाकी के दो टिप्स मैं आज शूट कर रही हूँ। ये दोस्तों मैं आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि हो सकता है बाद में आप मुझे कमेंट करें कि मैंने दो टिप्स में तो नेल पेंट लगाया है और वीडियो के इस पार्ट में, इस टिप्स में मैंने नेल पेंट नहीं लगाया, इसीलिए आपको बता रही हूँ। मैं आपको फिर से एक बार दोस्तों बताना चाहूँगी कि हमें जो लहसुन का ऊपर ये वाला हार्ड वाला पार्ट होता है इसे निकालना है। ये निकालना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन अगर आप एक बार निकालेंगे तो आपका सारा लहसुन बहुत ही आसानी से छिल जाता है। देखिए कितनी आसानी से अपने आप खुल जाता है लहसुन। टिप नंबर थ्री, मैंने गैस के ऊपर एक पैन को रखा है और पैन के बीच में लहसुन को डाल दूंगी जितना भी मुझे छीलना है। आप जहाँ पर तवा भी यूज़ कर सकते हैं। गैस का फ्लेम मैंने जहाँ पर बिल्कुल लो रखा हुआ है, आपको बिल्कुल भी जहाँ पर हाई फ्लेम नहीं करना। अगर हम हाई फ्लेम कर देंगे तो हमारा लहसुन जो है वो पक जाएगा। हमें लगातार ऐसे इसे हिलाते हुए एक दो मिनट के लिए लहसुन का जो बाहर वाला छिलका है उसे हमें गर्म करना है। जस्ट हमें लहसुन का बाहर वाले छिलके को ही गर्म करना है, हमें लहसुन को नहीं पकाना। मैं जहाँ पर आपको हाथ से भी हिलाकर बता रही हूँ कि देखिए मेरा लहसुन मैंने बिल्कुल लो फ्लेम पर रखा है, जिस पर जस्ट छिलका जो है उस पर सेक लग रहा है, मेरा बीच से लहसुन नहीं पकेगा। आप जहाँ पर देख सकते हैं एक दो मिनट के बाद इसके छिलके के ऊपर दरार आने लगी है। आप देख सकते हैं अगर ऐसा होने लगे तो हमें उसी टाइम गैस को बंद कर देना है और लहसुन को बीच से निकाल लेना है। आप जितना भी लहसुन चाहे ऐसे छील सकते हैं। आप देखेंगे जस्ट मैं ऐसे एक बार कर रही हूँ तो सारा ही लहसुन का जो छिलका है वो बहुत ही आसानी से उतरता जा रहा है। आप चाहे तो हाथों से मसल कर भी अब इन छिलकों को निकाल सकते हैं, या फिर आप चाहे तो ऐसे एक एक को खोल सकते हैं, जो बहुत ही आसानी से खुल जाएगा। मैंने तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा लहसुन छील कर बताया, आप जितना चाहें उसे छील सकते हैं। उसके लिए आप कढ़ाई के बीच उसे भून लें। इस तरीके से आप देखेंगे, देखिए कितनी आसानी से सारे छिलके उतर रहे हैं, हमें कोई टाइम नहीं लगता। दोस्तों, मैंने आपके साथ पहले भी लहसुन छीलने के लिए एक शॉर्ट शेयर किया, अपलोड किया, उसे बहुत लाइक किया गया। उसमें मैंने एक बहुत ही बढ़िया टिप बताया कि आप कैसे कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा लहसुन छील सकते हैं। अगर आपने अभी तक उसको नहीं देखा तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन में डाल दूंगी। देखिए मैंने कितनी आसानी से कितना सारा लहसुन को छील लिया। मैं उसे निकाल लेती हूँ छिलकों के बीच से। आप जहाँ पर स्पेशली दोस्तों जहाँ पर ज़रूर चेक करिए कि देखिए मेरे लहसुन को बिल्कुल भी सेक नहीं लगा, वो बिल्कुल भी नहीं पका। मैंने जो पैन के बीच लहसुन को डालकर सेक लगाया था वो जस्ट छिलकों के ऊपर ही लगा है, उसका हमारे लहसुन पर कोई भी असर नहीं हुआ। आपको इसे सेक लगाते टाइम गैस को बिल्कुल लो रखना है और एक दो मिनट के लिए लगातार हिलाते हुए सेक लगाना है। आपको आज की वीडियो कैसी लगी, आपको कौन सा टिप्स आज का अच्छा लगा, प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye bye.